नौश्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग उमिद करता हूं कि आप लोगों को प्रैक्टिस करने में मज़ा आ रहा हुगा और अभी तक हमने जितनी भी एक्सराइज की हैं पिछली वीडियो में जो भी मैंने आपको बताया है उन सारी की सारी एक्सराइज को आप अच्छे तो वन बाइवन विदाउट वेस्टिं ताम लेट्स स्टार्ट इस सेशन जैसे मैंने पहले बताया था सबसे पहले हम मैट्रोनोम को 60 BPM पे एटलिस सेट करेंगी तो मेरा मैट्रोनोम अलड़ी सेट है 60 BPM पे ठीक है सो फर्स्ट वन इस पहली एक्सराइज जो है जो आप अरड़ी कर रहे हो वो तो यह है सबसे पहली है यह उसके बाद में सारे के सारे नोट्स को हम डबल डबल टाइम प्ले करेंगे जैसे उसके बाद में थर्ड एक्सराइज है दोस्तों हम लेफ्ट हैंड साइड से फिफ्ट फिंगर और फिर्स्ट फिंगर को हम सी और जी पे प्लेस करेंगे आसे और जैसे क्लिक चल रहा है जैसे आफे टू क्लिक के बाद और राइट हैंड से प्लेट फिंगर एक्सराइब उसके बाद में अब इसको left hand part को right hand पे shift कर दीजिए और right hand part को left hand पे shift कर दीजिए कैसे let's start left hand आप इसे next challenge यह है कि आप जो left hand से हाप C और G को प्रेस कर रहे हो यानि कि सा और पा को जो प्ले कर रहे हो right hand का side का part same बज़ेगा C, D, E, F, G according to this tempo और left hand से क्या करना है आपको one by one note बजाना है जैसे C, G, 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 S, आ, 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 आ अब राइट हैंड का पार्ट लेफ्ट हैंड पे और लेफ्ट हैंड का पार्ट राइट हैंड पर जैसे अब लेफ्ट हैंड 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 लेफ्ट हैं अब जो final exercise मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो है माल लो कि this is one two three four and five यानि कि अपने पास five notes right hand side है और five notes left hand side से हम बजा रहे हैं right hand से c to g और left hand से भी c to g अगर हम इनको notes की बजाए अगर digits मान ले तो आपके लिए समझना असान हो जाएगा जैसे this is one two three four and five got it let me stop it once one two three four and five अगर इसको हम ऐसे माने जैसे one five four five three four two three एक बार फिर से यही sequence जैसे one five four five three four two three I hope आपको समझ में आ गया होगा left hand से क्या है five one two one three two four three once again five one two one three two four three अब अगर हम सिरफ notes को ही बोलें फिर आपका challenge क्या है दोनों हाथों से बजाना לא क्या है से जी एफ एफ गी एफ ऑफ दी थी And repeat it again and again zowing to our Indian notes, J scallop साप्पा मापा गा मारे गा साप्पा मापा गा मारे गा Now let's do it with tempo. साप्पा मापा गा मारे गा सी जी एफ ग ग फ दी एफ दी एफ दी एफ दी एफ दी ओन फ़र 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 ग गड़ 3-4-2-3 साप्पा मपपगा माद्रिगा साप्पा मपपगा माद्रिगा तो आज के लेसिन में दोस्तों इतना ही आई होप आज की वीडियो आपके लिए फ्रूटफुल रही होगी कुछ नई चीजे सीखने को मिलेगी तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तब के लिए धन्यवाद